Hello students, this is Tanushree, so today we will start last part of exercise 39, so let's start Question number 19, study the pattern in the subtractions given below, find the rule and use it to extend to two more subtractions तो देखो subtractions की pattern यहाँ पे दिया हुआ है, अभी rule को find करना है और वो rule यूस करके हमें 2 more subtractions बनाना है तो अभी देखो first यहाँ पे 2 into 2 है, minus 1 into 1, तो होड़ा है 3 next देखो 3 into 3, minus 2 into 2, तो होड़ा है 5 तो pattern को समझो, यहाँ से हम 2 लेंगे और यहाँ से 1 लेंगे, तो 2 plus 1 हो जाएगा 3 देखो यहाँ से 3 हम लेंगे और यहाँ से 2 लेंगे, तो 3 plus 2 हो जाएगा 5 फिर 4 plus 3 हो जाएगा 7, 5 plus 4 हो जाएगा 9, तो यही pattern है तो अभी देखो rule हो जाएगा, इसको हम ऐसे indicate करें, तो हो जाएगा देखो यह minus, इसको हम ऐसे indicate करें, तो ऐसा होगा, तो rule किया है, यह plus यह हो जाएगा, तो यह निकल जाएगा, तो अभी देखो, तो next हम निकालेंगे, तो यहाँ पे 2, 3, 4, 5 तो next होगा, 6 into 6, अभी minus, देखो, यहाँ पे देखो, 5 into 5, तो 4 into 4, तो यही यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे भी इस number, यहाँ पे हो जाएगा, तो 5 into 5 हो जाएगा, is equal to, तो rule किया है, 6 plus 5, ठीक है, तो हो जाएगा, देखो, 11, अभी next, 7 into 7, minus, यही हो जाएगा, 6 into 6, तो हो जाएगा, 7 plus 6, 13, Question number 20, study the pattern in the multiplications given below, find the rule and use it to find the next 3 multiplications, तो देखो, यहाँ पे multiplications की pattern दिया हुआ है, अभी rule को find करना है, और बोडोल यूस करके, next 3 multiplications ऐसे ही हमें बनाना है, तो first देखो यहाँ यहाँ पे, 1 into 11 is equal to 11, अभी next, 11 into 11 is equal to 121, तो देखो यहाँ पे 11 जो है, यह fix है, अभी यहाँ पे हमें देखना है, pattern को हमें समझना है, देखो, यहाँ पे 1 से शुरू हो रहा है, तो देखो, और end भी 1 पे ही हो रहा है, तो देखो सब एक ही है अभी जो इस बीच में जो 2 है वो हमें समझना है तो यहाँ पे देखो कितना 1 है 2 1 है तो इससे एक कम हो जाएगा एक 2 यहाँ पे हो जाएगा तो यहाँ पे 1 2 है पर यहाँ पे हो रहा है 2 एक कम, तो एक ही होगा, ठीक है, इससे एक कम, तो 2 हो जाएगा, एक, अभी देखो, next, 3, 1 है, यहाँ पे, ठीक है, तो इससे एक कम हो जाएगा, देखो, 2, 2 यहाँ पे हो जाएगा, अभी देखो, next, 1, 2, 3, 4, 4, 1 है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक कम हो तो अभी रूल को समझो देखो प्रोडाक्ट इस इकल टू अनमबर बिगिनिंग विट वन एंडिंग विट वन ठीक है एंड है एंड है यहां पे टू हो जाएगा ठीक है यही रूल है तो नेक्स्ट हम बनाएंगे देखो यहां पे देखो 4,1 है ठीक है तो यहां पे हो जाएगा 1,2,3,4,5,5,5,1 हो जाएगा इंटू 11 is equal to तो हो जाएगा देखो 1 से शुरू हो रहा है ठीक है अभी यहां पे 1,2,3,4,5,5,5,1 है तो एक कम हो जाएगा तो हो जाएगा 4,2 ठीक है अर एंड भी 1 पे होगा अभी नेक्स्ट 1,2,3,4,5,6 इंटू 11 तो हो जाएगा 1 अभी यहां पे 1,2,3,4,5,6 तो 5,2 हो जाएगा 1,2,3,4,5 और 1 पे ही खतम होगा अभी नेक्स्ट 1,2,3,4,5,6,7 इंटू 11 तो हो जाएगा 1 और यहां पे देखो 7 है तो 6,2 हो जाएगा 1,2,3,4,5,6 और 1 हो जाएगा ठीक है Question No.21 Study the pattern in the divisions given below, find the rule and use it to find the next two divisions तो देखो divisions की जो pattern है यहां पे नीचे दिया हुआ है अभी rule को find करना है और वो rule यूज करके next two divisions हमें find करना है तो देखो यहां पे 37 is equal to 111 divided by 3 ठीक है next देखो 37 is equal to 222 divided by 6 तो यहां पे देखो pattern को समझो यहां पे 111 divided by 3 into 1 ठीक है 37 is equal to हम इसे ऐसे इंडिकेट कर रहे है तो यह हो जाएगा divided by 3 into यहां पे जो रहेगा वो ही हो जाएगा ठीक है उसके साथ 3 को multiply करना है तो यही रूल है तो देखो where यह क्या हो रहा है stands for a digit ठीक है तो यहां पे देखो next हम बनाएंगे तो 37 is equal to देखो 1, 2, 3, 4 अभी हो जाएगा 5, 5, 5, 5 divided by क्या हो जाएगा 3 into यहां पे जो रहेगा तो 5 है तो 3, 5, 3 into 5 हो जाएगा ठीक है तो हो जाएगा देखो 5, 5, 5 divided by 3, 5 जा 15 अभी next देखो 37 is equal to हो जाएगा 6, 6, 6 divided by 3 into 6 तो हो जाएगा 18 ठीक है Question number 22 Study the pattern in the following multiplications, extend it to 2 more multiplications तो देखो यहां पे multiplications का pattern दिया हुआ है अभी इसे देखके और 2 more multiplications हमें ऐसे ही बनाना है ठीक है तो यहां पे देखो 11 into 11 तो यहां पे हो रहा है 1 to 1 Next देखो 111 into 111 तो हो रहा है देखो 1, 2, 3 फिर 2, 1 ठीक है तो यहां पे देखो 3, 1 है तो यहां पे इसके लिए 1, 2, 3 हो रहा है अभी फिर decreasing order में हो रहा है 2, 1 ठीक है अभी next देखो यहां पे 4, 1 है तो 1, 2, 3, 4 फिर decreasing order में 3, 2, 1 अभी देखो next 1, 2, 3, 4, 5 तो 5, 1 है तो 1, 2, 3, 4, 5 हो रहा है अभी decreasing order में 4, 3, 2, 1 ऐसे हो रहा है ठीक है तो हम next लिखेंगे यहां पे 1, 2, 3, 4, 5, 1 था तो यहां पे हम लिखेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 1 इंटू यहां पे भी देखो 5, 1 है तो यहां पे 1, 2, 3, 4, 5, 6 ठीक है इसके साथ यह multiply हो जाएगा अभी हो जाएगा देखो क्या हो जाएगा 1, 2, 3, 4, 5, 6 अभी decreasing order में होगा तो 5, 4, 3, 2, 1 थीक है अभी next 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 इंटू 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1 थीक है अभी हो जाएगा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 अभी decreasing order में होगा 6, 5, 4, 3, 2, 1 Question number 23 Study the pattern in the following additions of 5 consecutive numbers Find a rule for the sums Also find the next 3 sums तो देखो यहां पे जो 5 consecutive numbers है उसका additions का pattern यहां पे दिया हुआ है थीक है तो हमें rule निकालना है Also find the next 3 sums और यह ऐसे pattern का 3 sums हमें बनाना है थीक है तो देखो first 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 हो रहा है 15 फिर 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 हो रहा है 20 तो pattern को समझो देखो यह जो middle number है 3 3 के साथ अगर हम 5 multiply करें तो हो रहा है 15 अभी देखो 4 से अगर हम 5 multiply करें तो हो रहा है 20 5 से 5 को multiply करें तो हो जाएगा 25 तो pattern ऐसे हो रहा है थीक है तो rule क्या हो जाएगा rule होगा sum of 5 consecutive numbers तो consecutive numbers क्या है जो एक order में रहेगा smallest to greatest order में देखो यही बोई numbers होता है consecutive numbers टीक है तो sum of 5 consecutive numbers is equal to middle number into 5 ठीक है इसके साथ 5 multiply हो रहा है तो next हम 3 sums हमें बनाना है ठीक है तो देखो यहां पर देखो 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 तो यहां से start हो रहा है 2 plus 3 plus 2 से start हो रहा है फिर 3 से फिर 4 से अभी next start होगा 5 से 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 तो middle number है 7 7 से 5 multiply होगा तो हो जाएगा 35 फिर होगा देखो फिर 6 से शुरू होगा 6 plus 7 plus 8 plus 9 plus 10 तो middle number इंटू 5 तो 40 हो जाएगा अभी 7 plus 8 plus 9 plus 10 plus 11 तो middle number 9, 9 इंटू 5, 45 Question number 24 Study the pattern in the following simplifications and fill the blanks तो देखो यहाँ पे जो simplifications है इसका pattern यहाँ पे दिया हुआ है तो हमें यह जो blanks है वो fill करना है ठीक है तो यहाँ पे देखो pattern को समझो यहाँ पे 1 plus 1 into 8 is equal to 9 है फिर देखो next 2 plus 1, 2 into 8 is equal to 9, 8 हो रहा है ठीक है फिर देखो 3 plus 1, 2, 3 into 8 is equal to 9, 8, 7 हो रहा है तो pattern को समझो देखो यहाँ पे 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 हो रहा है तो next क्या हो जाएगा 1, 2, 3, 4, 5 हो जाएगा into 8 is equal to देखो यहाँ पे 9, 9, 8, 9, 8, 7, 9, 8, 7, 6 तो यहाँ पे हो जाएगा 9, 8, 7, 6, 5 ठीक है अभी next देखो यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5 हो रहा है तो यहाँ पे हो जाएगा 1, 2, 3, 4, 5, 6 इंटो 8 is equal to हो जाएगा देखो 9, 8, 7, 6, 5, 4 ठीक है Question number 25 Look for a pattern in the number of bigger squares and the number of dots in the figure Using it fill in the blanks तो देखो यहाँ पे bigger squares और dots दिया हुआ है अभी इस pattern को देखके हमें यह fill करना है ठीक है तो देखो यहाँ पे number of bigger squares 1 है तो 1 square के लिए dots कितना होगा 5 1, 2, 3, 4, 5 देखो 2 squares के लिए हो रहा है dots 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ठीक है तो ऐसे चलेगा तो यहाँ पे देखो pattern को समझो 5, 5 के साथ plus 3 करने से 8 हो रहा है 8 के साथ plus 3 करने से 11 हो रहा है 11 के साथ plus 3 करने से 14 हो रहा है ठीक है तो next देखो 5 जब 5 squares हो रहेगा तब क्या हो जाएगा 14 के साथ plus 3 हम कर देंगे तो हो जाएगा 17 अभी देखो next 6 होना चाहिए पर 6 नहीं है तो हम निकालेंगे ठीक है pattern को समझ के हम निकालेंगे तो 17 के साथ plus 3 करेंगे तो हो जाएगा 20 यह 6 के लिए निकाल रहे हैं अभी 7 के लिए निकालेंगे तो 20 plus 3 हो जाएगा 23 अभी 8 के लिए हम निकालेंगे 23 plus 3 हो जाएगा 26 तो यहाँ पर 26 हो जाएगा अभी 9 के लिए निकालेंगे 9 नहीं है यहाँ पर अभी 10 के लिए हम निकालेंगे तो 29 प्लस 3 हो जाएगा 32 तो यहाँ पर हो जाएगा 32 तो यह था exercise 39 नेक्स्ट वीडियो में हम exercise 40 स्टार्ट करेंगे